Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। इस वीडियो में हम डिटेल bank nifty का एनालिसिस करने वाले हैं। nifty का एनालिसिस ऑलरेडी आपको दे चुके हैं, नहीं देखी वीडियो जरूर जाके देख ले, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में जानेंगे bank nifty के पोजिशनल इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड साथ साथ मंडे के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे और कैसे आप ट्रेड्स कर सकते हैं, सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या करना है आपको, फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि डेली आप ऐसे वीडियो मिस ना करें। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले इंट्राडे अगर मार्केट की बात करें, ऑलमोस्ट मार्केट एक रेंज में थी, बहुत ही नैरो रेंज में हमने मार्केट को ट्रैवल करते हुए देखा। ऑलमोस्ट पूरे दिन की रेंज देखेंगे 120 130 पॉइंट्स की पूरे दिन की मार्केट में हमें रेंज देखने को मिली bank nifty में। क्या होता है आप देखिए, मॉर्निंग में गैप डाउन ओपनिंग, लेकिन गैप डाउन ओपनिंग के बाद ऑलमोस्ट यहाँ पे ओपनिंग होती है, एक शार्प फर्स्ट ग्रीन कैंडल बनती है। एंड मैंने काफ़ी बार आपको ये चीज़ समझाई है, जब फर्स्ट कैंडल काफ़ी बड़ी रेंज बनाती है तो उसके बाद मेजर ट्रेंडिंग मूव तभी आता है जब किसी भी साइड ये रेंज ब्रेक होगी। अगर हम फर्स्ट कैंडल की रेंज मार्क करें, आप देखिए अगर हम फर्स्ट कैंडल की रेंज मार्क कर लेते हैं यहाँ पे, ये जो हमारे लेवल्स हैं अभी फिर से मैं मार्क कर दूंगा, लेकिन अगर फर्स्ट कैंडल की आप रेंज मार्क कर लोगे, ऑलमोस्ट पूरा दिन मार्केट इसी रेंज में थी। ये लेवल सिंपली आपको पता था, देखो डिप आता है फिर बाउंस में कहां मार्केट रेजिस्टेंस फेस करती है, फर्स्ट कैंडल के हाई के पास, क्लियरली वहां मार्केट रेजिस्टेंस फेस करती है। और डिप में almost market support lower side level के आसपास लेती है। यहाँ ब्रेकडाउन काइंड ऑफ दिख रहा है, लेकिन ब्रेकडाउन की कोई कंफर्मेशन नहीं थी, इसलिए हमें कोई लोअर साइड मेजर फॉल भी देखने को नहीं मिला। और वही देखिए डे एंड में जब बाउंस भी आया तो फिर से इस रेंज के अपर लेवल तक। एंड ये सेटअप मैंने मल्टीपल टाइम आपको समझाया हुआ है कि जब फर्स्ट कैंडल से एक बड़ी रेंज बनती है एंड नेक्स्ट थर्टी मिनट्स हम उस रेंज के बीच में ही ट्रैवल करते हैं, मार्केट को उसके बीच में ही ट्रेड करते हुए देखते हैं, तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट लेवल्स बन जाते हैं और ये दोनों लेवल्स मार्केट में वर्क करते हैं। मेजर मूव तभी आता है जब किसी भी साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिलता है, अदरवाइज ये रेंज आप सिंपली मार्क करके उसके बेसिस पे ट्रेड्स बना सकते हैं। होप इस सेटअप ने आपको हेल्प किया होगा। इसके अकॉर्डिंग सिंपली आप जान सकते थे मार्केट का टॉप क्या है और मार्केट का बॉटम क्या है, क्योंकि मार्केट पूरा दिन फर्स्ट कैंडल की रेंज में ही वर्क कर रही थी। यहाँ पे भी देखो काफ़ी शार्प पहली बड़ी कैंडल बनी है, तो ये कैंडल का टॉप और बॉटम एक लेवल बन जाता है अगर नेक्स्ट थर्टी मिनट्स तक हम इस रेंज को ब्रेक नहीं करते हैं सिंपली। और आप वही देखोगे उन्हीं लेवल्स ने मार्केट में ऑलमोस्ट वर्क किया है। और यहाँ पे काइंड ऑफ जो फॉल दिखाया जा रहा था वो फॉल भी नहीं आया। क्यों? क्योंकि कोई कंफर्मेशन कैंडल नहीं थी। यहाँ पे इनफैक्ट मैंने आपको टेलीग्राम पे अपडेट भी किया था क्योंकि अगर आप 43,000 लेवल के अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्रेड बनाते, जो ओवरऑल हमारा लेवल है, तो आपको लगता है आपको पुट्स में एंट्री कर लेनी चाहिए। लेकिन मैंने आपको सिंपली बताया था, रिमाइंड कराया था कि जो डे की फर्स्ट कैंडल है उसका जो लो है वो लेवल वर्क करेगा, उसके ब्रेकडाउन के बाद ही आपको पुट्स में एंट्री करनी है। सिंपली ये मैंने आपको अपडेट किया था टेलीग्राम पे, ताकि आप ऐसे ट्रैप में ना फंसे, क्योंकि 43,000 के अकॉर्डिंग तो यहाँ दिखेगा आपको कि लेवल लोअर साइड ब्रेक हो रहा है। लोअर साइड हमारा यहाँ लेवल वैसे 43,000 है, यहाँ दिख रहा है लेवल क्लियरली ब्रेक हो रहा है, लेकिन आप इस ट्रैप में ना आए, इसलिए मैंने आपको अपडेट किया था। अगर आपने वो अपडेट को फॉलो किया तो आप इस मूव से बच सकते थे। बहुत ज़्यादा ट्रेड्स नहीं थे इंट्राडे मार्केट में bank nifty में। अब फ्राइडे को ट्रेड्स नहीं थे, रेंज बाउंड डे था। अब मंडे का सेटअप जानने से पहले एक बार पोजिशनली देखते हैं bank nifty में ब्रॉडर मार्केट में क्या हो रहा है, पोजिशनली क्या देखने को मिल रहा है। क्लियर कट अप ट्रेंड में थी मार्केट, 41,830 का जब से ब्रेकआउट मिला था क्लियर कट अप ट्रेंड में थी मार्केट, और इसमें हमारा टारगेट था ये ट्रेंड लाइन। और अब मार्केट में जो मेजर रेजिस्टेंस है वो ये ट्रेंड लाइन है, हमने आपको सिंपली बताया था। और दो बार जो रीसेंट टॉप्स लगे हैं, पहला टॉप ये लगा था bank nifty में, वो भी ट्रेंड लाइन पे लगा था, और सेकंड टॉप ये लगा था bank nifty में, वो भी ट्रेंड लाइन पे लगा था। अब ये ट्रेंड लाइन मैंने आपको काफी टाइम पहले से बताई हुई है, लेकिन कुछ नए लोगों ने वीडियो देखी है, तो ये ट्रेंड लाइन एग्जैक्टली बनी कैसे है, किन पॉइंट्स को आपको कनेक्ट करना है कि ये ट्रेंड लाइन मिल जाएगी आपको, वो मैं आपको एक बार सिंपली दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए, यहाँ पे ये जब जो मार्केट में क्रैश आया था, कोविड क्रैश, उसके बाद जब बाउंस आया था पहला, तब भी ऑलमोस्ट इसी ट्रेंड लाइन पे, तब ऑलमोस्ट टेस्ट नहीं गया था, लेकिन जो सेकंड टॉप बना था वो इसी ट्रेंड लाइन पे बना था। ठीक है, ये पहला पॉइंट काइंड ऑफ कंसीडर कर सकते हैं ट्रेंड लाइन का। उसके बाद जब ब्रेकआउट मिला तो एक बहुत बड़ी रैली आई ट्रेंड लाइन की, और जब अपसाइड से देखो कितना मेजर डिप आया है, ऑलमोस्ट 8000 पॉइंट का डिप है यहाँ पे, लेकिन मार्केट ने सपोर्ट कहाँ लिया था, इसी ट्रेंड लाइन पे। उसके बाद फिर इस ट्रेंड लाइन से बाउंस आया, फिर से मार्केट ने सपोर्ट लिया इसी ट्रेंड लाइन पे, यहाँ पे भी आप देखोगे इसी ट्रेंड लाइन पे मार्केट ने सपोर्ट लिया, यहाँ से हर बार बाउंसेस आ रहे थे। एंड जो लास्ट रीसेंट तीन टॉप्स लगे हैं मार्केट में, पहला टॉप और ये अभी दो रीसेंट टॉप, वो इसी ट्रेंड लाइन पे लगे। तो इन सारे पॉइंट्स को कनेक्ट करके आप ये ट्रेंड लाइन मार्क कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, अपने चार्ट्स पे ज़रूर मार्क रखें। ठीक है, अब इसका यूज़ क्या है एग्जैक्टली, ट्रेंड लाइन मार्क कैसे होगी वो आपने सिंपली देख लिया। अब इसका यूज़ क्या है एग्जैक्टली वो जान लेते हैं, ट्रेंड लाइन को कैसे यूज़ करना है आपको। बहुत सिंपली टॉप्स लगे हैं, तो अगर आपके चार्ट्स पे ट्रेंड लाइन मार्क थी तो आपको ये टॉप्स पता थे कहाँ से क्यों फॉल आ रहा है, आपको एग्जैक्टली पता था। दोनों रिसेंट टॉप यहीं पे लगे और ये टॉप भी यहीं पे लगा था, वहाँ से भी काफ़ी मेजर फॉल आया था। अब अगर हम देखें, देखो बुलिश मार्केट सिंपली दिख रही है, स्लो एंड स्टडी हम ट्रेंड लाइन के साथ साथ ही अप मूव अप कर रहे हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ी रैली, कोई मेजर अप ट्रेंड अब मार्केट में आएगा इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद।
ठीक है, और ये लेवल फिक्स्ड नहीं है, चेंज होता रहता है, थोड़ा बहुत चेंज होता रहता है। ये जो टॉप लगा था इस टाइम लेवल था 43,340, ये जो टॉप लगा था ये लेवल था 43,500। तो आप देख रहे हैं लेवल सेम नहीं है क्योंकि ये अपवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन है, तो धीरे धीरे इसका लेवल अपवर्ड शिफ्ट होता रहता है। करंटली जो लेवल है ट्रेंड लाइन का वो ऑलमोस्ट आ रहा है 43,650, ठीक है। तो ये करंटली बहुत इंपॉर्टेंट मेजर रेजिस्टेंस लेवल है bank nifty में। इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद एक मेजर अपमूव स्टार्ट होगा, ठीक है। और बेरिश नहीं है मार्केट में, ऐसा नहीं है कि हाँ मार्केट में अपमूव मेजर इसके बाद स्टार्ट होगा तो मार्केट में कोई बहुत मेजर फॉल आने वाला है। ध्यान रखिए, फॉल के लिए भी मैं आपको लेवल बता देता हूँ, 42,600 जब तक लोअर साइड ब्रेक नहीं हो रहा है ना तब तक कोई मेजर फॉल भी नहीं आएगा। यहाँ तक कोई डिप आए तो पहला एक्शन होना चाहिए आपको वहाँ पे बाय करना चाहिए इस डिप को, और वहाँ से दोबारा बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है। तो upside major resistance level 43,650, lower side major support 42,600। जो पुराने लोग हैं उन्होंने 42,600 का मैजिक देखा था जब मार्केट में ये हमने आपको न्यू लेवल बताया था, मल्टीपल टाइम यहाँ पे टॉप लगा था तब ये रेजिस्टेंस लेवल था, लेकिन अब ब्रेक होने के बाद ये हमारा most important major support level है। कोई भी डिप आए यहाँ पे आपको बाय करना चाहिए। ओवरऑल अभी भी बुलिश मार्केट है, बेरिश मार्केट तभी होगी bank nifty में जब इस लेवल को लोअर साइड ब्रेक करेंगे। तो ये दो मेजर पोजिशनल इंपॉर्टेंट लेवल्स है। ओवरऑल स्लो एंड स्टडी अभी भी बुलिश मार्केट है, लेकिन मेजर ट्रेंड मार्केट में इस रेंज के ब्रेक होने के बाद ही आएगा। अपसाइड मेजर ट्रेंड अगर इस लेवल को ब्रेक करते हैं, लोअर साइड मेजर फॉल अगर इस लेवल को लोअर साइड ब्रेक करते हैं। ये है पोजिशनल सेटअप जो आपको ध्यान रखना है। अब आ जाते हैं इंट्राडे मंडे के सेटअप पे कि इंट्राडे मंडे क्या लेवल्स होंगे, कैसे आपको ट्रेड्स करने हैं bank nifty में। तो इमीडिएट सपोर्ट 43,000, ठीक है, काइंड ऑफ इस लेवल ने वर्क भी किया था, आप देखेंगे यहाँ पे भी यहीं से बाउंस आया, लेकिन कोई बहुत बड़ा बाउंस नहीं था, पूरा दिन ही मार्केट रेंज में थी, तो बहुत ज़्यादा ट्रेड्स थे ही नहीं मार्केट में। इमीडिएट ये सपोर्ट लेवल है, इसके बिलो 42,750 एंड इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल 42,600 जो मैंने आपको अभी पोजिशनल चार्ट पे भी बताया, मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा सपोर्ट लेवल है। अपसाइड रेजिस्टेंस की बात करें 43,350, उसके बाद 43,500 लेवल, ये दोनों मेजर रेजिस्टेंस लेवल होंगे। अब ट्रेड कैसे बनेगा देखो सिंपली, देखो यहाँ मैं लेवल मार्क नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उस लेवल का यूज सिर्फ मंडे के लिए होगा, मंडे के लिए वो इंपॉर्टेंट लेवल है। क्या लेवल है?
43,100 इस लेवल को अगर अपसाइड ब्रेक करते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट यहीं पे बार बार टॉप लगा था मार्केट का, ठीक है, इस लेवल को इंट्राडे में मंडे को हम अपसाइड ब्रेक करते हैं, आपको कॉल्स में एंट्री करनी चाहिए। टारगेट होगा 43,350, ठीक है। मंडे के लिए सिर्फ लेवल है 43,100, एक न्यू लेवल जो आपको याद रखना है मंडे के लिए। अपसाइड ब्रेक होता है, कॉल में एंट्री 43,350 आपका टारगेट होगा। सिंपली इसको भी ब्रेक करते हैं तो नेक्स्ट टारगेट 43,500। सिंपली आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कर सकते हैं। बार बार कहता हूँ बहुत हेल्प करता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको, तो ज़रूर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज़ करें, ठीक है। लोअर साइड कॉल की एंट्री क्लियर है कि 43,100 एक न्यू लेवल मंडे के लिए, वो ब्रेक होगा तो कॉल में एंट्री, क्योंकि बार बार टॉप ऑलमोस्ट यही लगा था मंडे को, ठीक है। और अगर कोई ऐसी कैंडल मिलती है तो आपको स्ट्रैटेजी पता ही है कि क्या करना है, कैंडल का लो और हाई मार्क करना है, जिस साइड भी ब्रेक हो उस साइड ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, सिंपल स्ट्रैटेजी, ठीक है। तो अगर ऐसी कोई कैंडल मिले तो आप वो स्ट्रैटेजी फॉलो कर सकते हैं, अदरवाइज ये सिंपल सेटअप है अप साइड। लोअर साइड अगर 43,000 को मंडे ब्रेक करते हैं तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है, टारगेट होगा 42,750 एंड मैक्सिमम 42,600, यहाँ तक मैक्सिमम फॉल एक्सपेक्टेड है अगर हम लोअर साइड 43,000 को ब्रेक करते हैं तो। बहुत क्लियर सेटअप है, ऑलमोस्ट एक 100 पॉइंट्स की रेंज है। रेंज को जिस साइड भी ब्रेक करें अप साइड तो कॉल में एंट्री, लोअर साइड तो पुट्स में एंट्री, फर्दर लेवल्स आपके टारगेट्स होंगे। सिंपल सेटअप यूज करो और प्रॉफिट बनाओ, फालतू चीज़ें सोचने की ज़रूरत नहीं है, जो सामने दिखे हमेशा उसे ट्रेड करना है। बार बार मैं आपको रिमाइंड कराता हूँ, रैंडम ट्रेड्स अवॉइड कर दोगे ना तो बहुत सारी प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगी। जो सिर्फ ट्रेड आपके सेटअप के अकॉर्डिंग दिखे, सिर्फ आपको वो ट्रेड लेने हैं एंड साथ साथ सुपर ट्रेंड को यूज़ करना बिल्कुल ना भूले। इसके अलावा होप सेटअप क्लियर है bank nifty में, पोजिशनल भी एंड इंट्राडे मंडे के लिए भी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।